Well, hey guys, hello and welcome to Niti Shiksha and this is Mihir Thakur and welcome back to the series of our environment and ecology. इस सीरीज़ में हम लोग बात कर रहे हैं जितने भी रामसर साइट्स हैं और Biosphere Reserves हैं, National Parks हैं, इन सभी को कवर कर रहे हैं। पिछले वीडियोस में हम लोगों ने कवर किया है रामसर साइट्स, जितने भी वेटलैंड है हमारे इंडिया के अंदर में उन सभी को मैप पे डिटेल में समझा है। उसके बाद हम लोगों ने Biosphere Reserves In India जितने भी हैं उन सभी Biosphere Reserves को हम लोगों ने मैप पे भी डिस्कस किया है, साथ इनसे रिलेटेड सारे एस्पेक्ट्स को हम लोगों ने डिटेल्स में कवर किया है। तो जो लोग ये वीडियोस नहीं देखो जा करके देख लो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है और ऊपर आई बटन में भी मैंने डाल दिया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नेशनल पार्क्स के बारे में। इंडिया में जितने भी नेशनल पार्क्स हैं उन सभी को मैप पे समझने की कोशिश करेंगे, सभी को याद करने की कोशिश करेंगे और उसके साथ साथ National Park से रिलेटेड जो भी फैक्ट्स हैं कुछ उसको भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज के वीडियो को। So let's begin. सबसे पहले हम लोग बात करेंगे National Park से कुछ फैक्ट्स की। देखो, National Park को क्लासीफाई किया जाता है कैटेगरी 2 में, आईयूसीएन के कैटेगरी 2 में इसको क्लासीफाई किया जाता है। यानी कि जो आईयूसीएन है उसका कैटेगरी नंबर 2 जो होगा उसमें ही सारे एरियाज को National Park के अंदर रखा जाएगा। Any area notified by state government to be constituted as a national park, जो भी एरिया है वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो है वहाँ पे नोटिफाई की जाएगी, उसको नेशनल पार्क्स के लिए डिक्लेयर किया जाएगा और उसको आईयूसीएन के कैटेगरी 2 में शामिल कर लिया जाएगा। अभी के टाइम में इंडिया में टोटल 104 नेशनल पार्क्स हैं। याद रखना, इंडिया में सबसे पहला जो National Park है वो India Jim Corbett National Park था। कौन था? Jim Corbett National Park, इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, हेली National Park के नाम से इसको जाना जाता था, उसके बाद इसको बाद में जिम कॉर्बेट National Park बना दिया गया। नो ह्यूमन एक्टिविटीज, देखो नेशनल पार्क्स जो भी होती हैं वो हाईली रिस्ट्रिक्टेड होता है। ठीक है, हाईली रिस्ट्रिक्टेड। देखो पिछले वीडियो में हम लोगों ने Biosphere Reserves पढ़ा था, उसमें हम लोगों ने देखा था कि कुछ एरियाज हैं जो कुछ रेस्ट्रिक्टेड एरिया होती है, ठीक है, वहाँ पे थोड़ा बहुत जो है वो परमिशन दिया जाता है। कुछ कोर जोन होता है जहाँ पे जो है जो आम आदमी है, जो भी लोग हैं, वहाँ पे सेटलमेंट्स उन लोगों को रिस्ट्रिक्टेड रहती है। लेकिन कुछ एरिया में जो है वो परमिटेड चीज़ दी जाती है, जैसे टूरिज्म दिया जाता है, ह्यूमन एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बिजनेस, फिशिंग, थोड़ा बहुत ह्यूमन सेटलमेंट भी वहाँ पे परमिटेड होती है। लेकिन National Park जो होता है वो हाईली रिस्ट्रिक्टेड एरिया होता है। यहाँ पे किसी भी तरीके का ह्यूमन एक्टिविटी या ह्यूमन राइट्स जो है वो अलाउड नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पे एक्सेप्टेड नहीं होगा बिल्कुल भी। एक्सेप्ट देखो, अगर मान के चलो आपको वहाँ जाना है या किसी भी तरीके का आपको वहाँ कोई एक्टिविटी करना है, तो उससे पहले आपको चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन जो होंगे स्टेट के, okay, chief wild life warden जो होंगे स्टेट के, एक ऑफिसर होते हैं जो कि इस अथॉरिटी को संभालते हैं, उनसे आपको परमिशन लेना होगा, तब जा करके आप इस एरिया के अंदर में किसी भी तरीके की एक्टिविटी कर सकते हो।
एट प्रेजेंट अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में टोटल 1.23% ज्योग्राफिकल एरिया जो है वो National Park से कवर्ड है। ओके, अब हम लोग जितने भी National Park है उसको मैप पे देखेंगे और याद करने की कोशिश करेंगे, स्टेट वाइज कवर करेंगे। देखो टोटल 104 National Park है, टोटल का टोटल National Park हम लोग इस वाले में अब कवर करने वाले हैं। शुरुआत करेंगे हम लोग नॉर्थ से, फिर आएंगे नीचे की तरफ, ठीक है। उसके बाद हम लोग बाकी नॉर्थ ईस्ट को भी अच्छे से देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, ओके, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर में। जम्मू एंड कश्मीर में कौन-कौन से National Park हैं? तीन National Park Jammu and Kashmir में हैं। कौन-कौन से? एक है सिटी फॉरेस्ट, याद रखना सिटी फॉरेस्ट सलीम अली नाम से एक National Park है। दूसरा है द किंगम, द किंगम भी National Park Jammu and Kashmir में है। उसके बाद आता है किश्तवाड़, किश्तवाड़ भी कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में। जम्मू एंड कश्मीर में तीन National Park, city forest, the Kingdom और किश्तवाड़। उसके बाद आते हैं लद्दाख। देखो लद्दाख में क्या है, एक है हेमिस, ठीक है, लद्दाख में हेमिस जो है National Park है, याद रखना। उसके बाद हम नीचे आएंगे थोड़ा, देखेंगे राजस्थान। राजस्थान में टोटल जो है पांच National Park है। पहला National Park की अगर हम बात करते हैं तो मुकुंदरा हिल्स, पहला National Park मुकुंदरा हिल, दूसरा डेजर्ट, चौथा सॉरी तीसरा जो है क्योलाडो गाना, ठीक है, गाना जो एरिया है वहाँ पे जो है ये जगह है, क्योलाडो National Park भी है वहाँ पे। और क्योलाडो National Park के अंदर में Biosphere Reserves भी है, पिछले वीडियो में लोगों ने देखा था अच्छे से, ठीक है। और उसके बाद चौथा जो है वो रणथंभौर है। देखो रणथंभौर एरिया है राजस्थान के अंदर में, तो याद रखना कि रणथंभौर National Park किधर हो जाएगा, तो राजस्थान में हो जाएगा, ऐसे याद कर लेना है। उसके बाद पांचवा जो National Park है वो है सरिस्का, ठीक है, सरिस्का, सरिस्का National Park भी राजस्थान में है, ठीक। अब हम लोग बात करेंगे मध्य प्रदेश की। ये वाला एरिया जो है ये मध्य प्रदेश का है। मध्य प्रदेश में टोटल 10 National Park हैं। ओ गॉड, तो काफी ज्यादा National Park यहाँ पे हैं। पहला National Park है बांधवगढ़, ठीक है, पहला National Park क्या है? बांधवगढ़। दूसरा है फॉसिल, तीसरा है कान्हा, चौथा है माधव, पांचवा है पन्ना, ठीक है। कौन कौन सा? बांधवगढ़, फॉसिल, कान्हा, माधव, पन्ना। छठा हो जाएगा तुम्हारा पेंच यानी कि प्रियदर्शनी। सेवन हो जाएगा तुम्हारा संजय, ठीक है, संजय National Park. एट में आ जाएगा तुम्हारा सतपुड़ा National Park. उसके बाद नाइन में वन विहार National Park और टेन में डायनासोर National Park, ठीक है, ये याद रख लेना है अच्छे से। ओके, अब हम लोग बात करेंगे गुजरात की, ठीक है। ये वाला जो एरिया है ये पूरा गुजरात वाला एरिया है। यहाँ पे कौन कौन से National Park है? टोटल जो है वो चार National Park है, याद रखना। कौन कौन से चार National Park है? पहला है वंसदा, ठीक है, पहला National Park गुजरात में कौन है? वंसदा। दूसरा है ब्लैक बग, तीसरा है गिर National Park और चौथा है मरीन National Park, ठीक है। ये चार National Park कहाँ हो गए? गुजरात में हो गए। महाराष्ट्र में टोटल छह National Park है। ये वाला एरिया पूरा महाराष्ट्र का हो जाएगा। तो महाराष्ट्र में टोटल कितना? छह। सबसे पहला National Park महाराष्ट्र में हो जाएगा चंदोली। चंदोली National Park कहाँ है? महाराष्ट्र में है, याद रहेगा। दूसरा महाराष्ट्र का National Park है गुगमल, ठीक है, गुगमल National Park भी कहाँ है? महाराष्ट्र में। तीसरा आ गया नावेगांव, नावेगांव कहाँ? Maharashtra. Navegaon national park is in the Maharashtra. And चौथा पेंच National Park, ठीक है, पेंच National Park भी आपका महाराष्ट्र के अंदर ही है। और उसके बाद आएगा आपका संजय गांधी National Park, जो कि बोरीवली वाले एरिया में पड़ेगा आपको, ठीक है, बोरीवली वाले एरिया में कौन है? संजय गांधी National Park कहाँ हो जाएगा? महाराष्ट्र में। लास्ट और छठा National Park जो है महाराष्ट्र का वो है तडोबा, ठीक है, कौन का? तडोबा। तडोबा National Park भी है कहाँ? महाराष्ट्र में। गोवा में एक ही National Park है जो कि है महावीर National Park, मोलिम वाले एरिया में आपको पड़ेगा, ठीक है। गोवा में कौन है? महावीर National Park. अब हम लोग बात करेंगे कर्नाटका की। देखो कर्नाटका में कितने National Park हैं? टोटल कर्नाटका के National Park अगर हम देखें तो पांच है। पहला National Park है अंशी National Park कर्नाटका का, दूसरा National Park है बंदीपुर National Park, तीसरा जो National Park है कर्नाटका का वो है बानरघट्टा, ठीक है, कौन कौन सा? पहला हो गया अंशी, दूसरा हो गया बंदीपुर, तीसरा हो गया बानरघट्टा, कर्नाटका की बात कर रहे हैं बानरघट्टा। चौथा में आएगा आपका कुदेरमुख National Park, ठीक है, कौन सा? कुदेरमुख National Park. और लास्ट जो है पांचवा आएगा आपका राजीव गांधी National Park जो कि है नगरहोल। देखो याद रखो, अब यहाँ पे कंफ्यूजन होगा आपको, महाराष्ट्र में है संजय गांधी National Park, ठीक है, महाराष्ट्र में कौन है? संजय गांधी National Park. और राजीव गांधी National Park कहाँ है आपका? कर्नाटका में, ठीक है, नागेरहोल। तो ये वाले जगह पे आपको राजीव गांधी National Park देखने को मिलेगा कर्नाटका में। अब आते हैं हम लोग केरला में। केरला में भी टोटल छह National Park, कौन कौन से? पहला है आपका अन्नामुडी शोला, ठीक है, कौन सा? अन्नामुडी शोला National Park. दूसरा आएगा इराविकुलम, ठीक है, कौन सा? इरावु इराविकुलम National Park केरला का है, इराविकुलम National Park भी केरला में ही है। तीसरा आपका आएगा मथिकेतन National Park, मथिकेतन इसका सोलह, पूरा नाम क्या हो जाएगा? मथिकेतन सोला National Park. चौथा है आपका परमबिकुलम, परमबिकुलम शोला। तो देखो दो शोला करके नाम है, एक हो गया आपका मथिकेतन सोला और दूसरा हो गया परमबिकुलम सोला। तो ये दोनों जो है कहाँ आ जाएगा आपका? केरला में। पांचवा जो National Park केरला की है वो है पेरियार, पेरियार National Park भी कहाँ हो जाएगा आपका? केरला में। उसके बाद National Park जो है छठा और लास्ट केरला का वो है साइलेंट वैली। साइलेंट वैली का काफी अच्छा नाम है, काफी सुंदर नाम है, ऐसे याद रखना, केरला की है साइलेंट वैली। ओके ओके, अब हम लोग बात करेंगे इस तरफ, यानी कि ईस्ट तरफ में आते हैं। अब थोड़ा सा हिमाचल प्रदेश में देखते हैं कौन कौन सा National Park है। ग्रेट हिमालयन, हिमाचल हिमालयन याद रहेगा, great Himalayan national park Himachal Pradesh में है। उसके बाद आएगा आपका Pin Valley, Pin Valley national park कहाँ हो जाएगा? Himachal Pradesh. Pin Valley national park Himachal Pradesh. उसके बाद आएगा आपका इंद्र किला, इंद्र किला कहाँ हो जाएगा? इंद्र किला भी National Park हिमाचल प्रदेश का ही है। फिर आएगा आपका खीर गंगा, खीर गंगा National Park हिमाचल प्रदेश। और उसके बाद आएगा आपका सिंबल बारा, सिंबल बारा भी National Park कहाँ हो जाएगा आपका? हिमाचल प्रदेश। अब हम लोग बात करेंगे हिमाचल प्रदेश से ठीक नीचे वाले स्टेट उत्तराखंड की। उत्तराखंड में कौन कौन से National Park हैं? टोटल छह हो जाएंगे।
जिम कॉर्बेट National Park काफी इंपॉर्टेंट है। Jim Corbett National Park Uttarakhand, one of the first national park of India, है ना। First national park of India Jim Corbett National Park Uttarakhand का है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। दूसरा नंबर जो है वो है गंगोत्री का। गंगोत्री National Park कहाँ हो जाएगा आपका? उत्तराखंड। तीसरा Govind National Park Uttarakhand, Govind National Park भी उत्तराखंड। फिर आएगा आपका नंदा देवी, याद रखना है नंदा देवी Biosphere Reserves भी है जो उत्तराखंड का ही है, और नंदा देवी National Park भी है जो कि उत्तराखंड का ही है। अब आता है पांचवा, पांचवा आपका याद रखना है Rajaji National Park. Rajaji National Park is also from Uttarakhand. And number six and the last valley of flowers, बहुत खूबसूरत नाम, वैली ऑफ फ्लावर भी उत्तराखंड के अंदर ही है, ठीक है। अब आगे नीचे आओ थोड़ा सा, अब ठीक उसके नीचे हम आते हैं हरियाणा। हरियाणा में देखेंगे तो दो National Park हो जाएगा आपका, एक हो जाएगा कालेसर National Park, काफी नाम सुना होगा आपने इसका, कालेसर National Park का, और दूसरा हो जाएगा सुल्तानपुर National Park. तो ये दोनों National Park जो है क्या है, हरियाणा के अंदर में है। उसके बाद उत्तर प्रदेश में एक National Park है जिसका नाम है दुधवा National Park, ठीक है, याद रखना है, उत्तर प्रदेश में एक है दुधवा, और बिहार में एक है वाल्मीकि National Park. तो वाल्मीकि जी जो थे, ऋषि वाल्मीकि कहाँ से बिलोंग करते थे? नैश-, बिहार से ही बिलोंग करते थे, तो याद रखना है वाल्मीकि National Park बिहार का ही है। और उसके बाद एक और देख लो नीचे, झारखंड जो है वो झारखंड के अंदर में बेल्टा National Park है। कौन सा है? बेल्टा National Park झारखंड के अंदर में है। कंचनजंगा Biosphere Reserves है, याद रखना, और कंचनजंगा National Park भी है, कहाँ? सिक्किम के अंदर में। कंचनजंगा काफी फेमस, काफी नाम सुना होगा आप लोगों ने, सिक्किम का है National Park कंचनजंगा। उसके बाद आते हैं अब हम लोग नॉर्थ ईस्ट में पूरी तरह, तो यहाँ देखेंगे अरुणाचल प्रदेश सबसे पहले। अरुणाचल प्रदेश में दो National Park है, एक है मौलिंग National Park, पहला National Park मौलिंग, दूसरा आएगा आपका नमदपा, नमदपा National Park. कहाँ हो जाएगा? Arunachal Pradesh. Namdapha National Park and Mouling, Mouling National Park, ये दोनों अरुणाचल प्रदेश का ही है। अब आते हैं हम लोग बात करते हैं असम का। ये वाला जो एरिया है ये असम का है। असम में टोटल पांच National Park. पहला डिब्रू साइखोवा, डिब्रू साइखोवा Biosphere Reserve भी है, याद रखना है। और काजीरंगा National Park काफी ज्यादा famous, Kaziranga National Park famous, famous ही है, साथ ही साथ काफी आपने नाम सुना होगा, काफी बार इसे पूछे जाते हैं ये सब एग्जाम में ऐसे नेशनल पार्क्स। काजीरंगा है, जिम कॉर्बेट है, फिर से आपका गंगोत्री है, नंदा देवी है, वैली ऑफ फ्लावर्स है, ऐसे बहुत पूछे जाते हैं कि ये कहाँ से बिलोंग करते हैं। काजीरंगा कहाँ से बिलोंग कर गया आपका? असम से बिलोंग कर गया। जिम कॉर्बेट पहला National Park उत्तराखंड से बिलोंग कर गया। वैली ऑफ फ्लावर उत्तराखंड से बिलोंग कर गया। कंचनजंगा सिक्किम से बिलोंग कर गया, ठीक है। अब क्या करना है हमको, तीसरा मानस Biosphere Reserve भी कहाँ है? असम में। तो मानस, काजीरंगा, डिब्रू साइखोवा तीनों National Park है। Biosphere Reserves की अगर हम बात करेंगे, डिब्रू साइखोवा और मानस।
दोनों के दोनों ही असम के अंदर में बिलोंग करते हैं। उसके बाद चौथा National Park है नामेरी National Park, काफी नाम सुना होगा नामेरी National Park. अब देखो एक और National Park आ रहा है जो कंफ्यूज करेगा, राजीव गांधी ओरांग, राजीव गांधी ओरांग National Park. अभी मैंने बताया कि महाराष्ट्र और कर्नाटका, महाराष्ट्र में जो National Park बिलोंग कर रही है वो कौन सा बिलोंग कर रही है? संजय गांधी National Park, ठीक है। यहां आपको दिख रहा है महाराष्ट्र में संजय गांधी जो बोरीवली का National Park है महाराष्ट्र का दिख रहा है। राजीव गांधी जो है National Park वो कर्नाटका से बिलोंग कर रहा है जो कि नगरहोल में आएगा। और अब जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा असम के अंदर में राजीव गांधी ओरांग National Park, ठीक है, कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। राजीव गांधी जो नगरहोल कर्नाटका में चले जाएंगे, राजीव गांधी ओरांग असम में चले आएंगे, ठीक। अब उसके नीचे आएंगे हम लोग नागालैंड। नागालैंड में एक ही National Park है जिसका नाम है इंटंकी, इंटंकी National Park, काफ़ी फनी नेम है तो याद रखना, और सुंदर भी नाम है काफ़ी। इंटंकी National Park कहाँ है? नागालैंड में बिलोंग करेगा। मेघालय में आएंगे थोड़ा सा नीचे उसके वाले स्टेट में। मेघालय में कौन सा National Park है? दो National Park है, ठीक है, Balpakram National Park and Nokrek National Park. Nokrek biosphere reserve भी है, कहाँ से बिलोंग कर रहा है? मेघालय से बिलोंग कर रहा है। National Park भी है, मेघालय से ही बिलोंग कर रहा है, नोकरेक और बलपाकरम, ठीक है। अब आएंगे हम लोग मणिपुर वाले एरिया में। ये वाला एरिया आपका पूरा क्या हो जाएगा? मणिपुर का है, ठीक है, ये वाला एरिया मणिपुर का है। मणिपुर में दो National Park हैं। पहला National Park आ जाएगा आपका केबुल लमजाओ, ठीक है, केबुल लमजाओ वहाँ का एक रीजनल लैंग्वेज से ही इसका कुछ नाम है, तो केबुल लमजाओ जो है मणिपुर का National Park है। दूसरा है Sirohi National Park. Sirohi National Park भी कहाँ है? मणिपुर से बिलोंग करता है। अब हम लोग बात करेंगे नीचे थोड़ा सा कहाँ की, त्रिपुरा की। त्रिपुरा में दो National Park है। त्रिपुरा ये वाला एरिया है एकदम छोटा सा, बांग्लादेश वाला, बांग्लादेश के बगल वाला। तो त्रिपुरा जो है एरिया कहाँ का है, जहाँ पे एकदम नीचे वाला एरिया है आपको दिख रहा है, इसमें दो National Park हैं। पहला क्लाउडेड लेपर्ड, काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी ज़्यादा सुंदर नाम, क्लाउडेड लेपर्ड जो है वो कहाँ का है National Park? त्रिपुरा का है। और बाइसन, बाइसन National Park भी राजबड़ी वाले एरिया में पड़ेगा आपको त्रिपुरा में, बाइसन National Park त्रिपुरा में ही है। अब हम लोग बात करेंगे मिजोरम की। मिजोरम के कौन कौन से National Park हैं? दो हैं, एक है आपका मर्नल National Park और दूसरा है आपका पावंगपुरी, ठीक है, पावंगपुरी National Park और मरले National Park, ये दोनों कहाँ से है? मिजोरम से है। अब हम लोग नीचे आ गए थोड़ा सा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ हम लोगों ने देखना है। अब छत्तीसगढ़ में तीन National Park. सबसे पहला National Park है आपका इंद्रवती, ठीक है, इंद्रवती National Park कहाँ से आएगा? छत्तीसगढ़ से। और उसके नीचे आएगा आपका कांगर वैली। कांगर वैली भी कहाँ है? छत्तीसगढ़ से बिलोंग करेगा। और तीसरा जो है वो गुरु घसीदास, गुरु घसीदास भी कहाँ से बिलोंग करेंगे?
National Park ही है, गुरु घासीदास के नाम पे रखा गया है। कहाँ से है? छत्तीसगढ़ से। उसके बाद वेस्ट बंगाल का देखेंगे। वेस्ट बंगाल में टोटल छः National Park हैं। कौन कौन से? पहला National Park है बक्सा National Park, दूसरा है गोरुमारा National Park, तीसरा है नियोरा वैली, ठीक है, नियोरा वैली, गोरुमारा और बक्सा तीनों वेस्ट बंगाल से है। चौथा भी है जिसका नाम है सिंगलीला, सिंगलीला National Park भी कहाँ से है? वेस्ट बंगाल से है। पांचवा Sundarban and one of the famous national park, Sundarban national park कहाँ से आएगा? वेस्ट बंगाल से आएगा। और उसके बाद जल्दपारा, जल्दपारा National Park कहाँ से आएगा? वेस्ट बंगाल से आएगा। ओके, ओडिशा की बात करेंगे अब हम लोग। ये वाला एरिया ओडिशा की है। ओडिशा में दो National Park है। सबसे पहला भीतरकनिका, ठीक है, भीतरकनिका National Park, और दूसरा सिमलीपाल, सिमलीपाल, सिमलीपाल Biosphere Reserves भी है, ठीक है, याद रखना है, और National Park भी है। तो ओडिशा में कौन हो गया? भीतरकनिका और सिमलीपाल। तेलंगाना में आएंगे अब थोड़ा सा नीचे हम लोग। ओडिशा के तेलंगाना में तीन National Park. पहला की बात अगर हम करें तो पहला है कासू ब्रह्मानंद रेड्डी, कासू ब्रह्मानंद रेड्डी ये National Park कहाँ से बिलोंग करेगा आपका? तेलंगाना से। दूसरा आएगा आपका महावीर हरिना वनस्थली, महावीर हरिना वनस्थली कहाँ से बिलोंग कर रहा है? तेलंगाना, ठीक है। तीसरा एंड लास्ट तेलंगाना का जो National Park है वो है मुरुगावनी, ठीक है, कौन सा? मुरुगावनी National Park. अब आता है हम लोग बात करते हैं आंध्र प्रदेश की। आंध्र प्रदेश में भी तीन National Park बिलोंग करते हैं। कौन कौन से? श्री वेंकटेश्वर, श्री वेंकटेश्वर याद रखना, वेंकटेश्वर आंध्र प्रदेश में तिरुपति बालाजी का मंदिर है, इसलिए वहां से हमको याद रखने के लिए एक क्लू मिल जाएगा कि श्री वेंकटेश्वर जो है National Park कहाँ से बिलोंग करेगा? आंध्र प्रदेश से बिलोंग करेगा। अब यहाँ पे एक और याद, याद रखना है आपको कि राजीव गांधी National Park एक आंध्र प्रदेश में भी आएगा, आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। कर्नाटका देखा, असम देखा और अब आपने आंध्र प्रदेश भी देखा, यहाँ पे भी राजीव गांधी National Park दिख रहा है आपको। अब हम लोग तमिलनाडु की बात करेंगे। तमिलनाडु में टोटल पांच National Park है। गुइंडी National Park सबसे पहला है, गुइंडी National Park, और उसके बाद मन्नार मरीन, ठीक है, मन्नार मरीन National Park भी कहाँ से बिलोंग करेगा? तो तमिलनाडु से बिलोंग करेगा। उसके बाद हम लोग बात करेंगे नंबर तीसरे National Park की, जो है इंदिरा गांधी अन्नामलाई, ठीक है, इंदिरा गांधी अन्नामलाई वाले रीजन में National Park आपको देखने को मिलेंगी, जो कि आपको तमिलनाडु वाले एरिया में ही मिलेगा। उसके बाद आपको चौथा National Park तमिलनाडु का है, जो कि है मुड्डूमलाई National Park, ठीक है, कौन सा है? मुड्डूमलाई National Park. और पांचवा जो हो जाएगा वो होगा आपको मुकुर्थी, मुकुर्ती National Park, ये भी आपको कहाँ देखने को मिलेगा? तमिलनाडु में। अब हम लोगों ने इंडिया के जो ये वाले एरिया है यहाँ पे सब देख लिया। अब हम देखेंगे अंडमान एंड निकोबार वाले जगहों पर।
ओके, अब हम लोग बात करेंगे अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे। देखो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा National Park आपको देखने को मिलेंगी, टोटल नौ National Park है, ठीक है। सबसे पहला national park Campbell national park, Campbell national park आपको कहाँ देखने को मिलेगा? अंडमान एंड निकोबार। दूसरा है गैल्थी, ठीक है, गैल्थी National Park कहाँ देखने को मिलेगा? अंडमान निकोबार। तीसरा National Park आपको कहाँ देखने को मिलेगा अंडमान निकोबार का? Mahatma Gandhi marine national park, Mahatma Gandhi marine national park. चौथा है आपका middle button island, middle button island भी अंडमान निकोबार आइलैंड के अंदर ही देखने को मिलेगा। And the number five is Mount Harriet, Mount Harriet national park is also in Andaman Nicobar island. And छठा जो है नॉर्थ बटन, नॉर्थ बटन जो है ये भी Andaman Nicobar island. Rani Jhansi marine national park Andaman Nicobar island, okay, Rani Jhansi marine national park Andaman Nicobar island. Eight में आएगा सैडल पीक, ओके, एट में आएगा सैडल पीक National Park, कहाँ है? अंडमान निकोबार आइलैंड में। साउथ बटन, ठीक है, अब यहां पे आप देखो नॉर्थ बटन, मिडिल बटन और साउथ बटन, तीनों बटन जो है कहाँ है? अंडमान निकोबार, ठीक। नॉर्थ बटन, मिडिल बटन और south button Andaman Nicobar island के अंदर में National Parks हैं। तो फाइनली हम लोगों ने इंडिया के जितने भी National Parks हैं उन सभी को डिटेल्स में कवर कर लिया। I hope आपको जितने भी National Parks हैं वो याद हो गए होंगे, नहीं याद हुए हैं दोबारा वीडियो को देखो, पॉज करके याद करो, रटो एकदम अच्छे से। क्वेश्चन यहाँ से काफ़ी पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पिछला वीडियो जाकर के देख लो। एग्जाम प्रिपरेशन के लिए काफ़ी सारे कंटेंट हमारे चैनल पर डाल दिए गए हैं और हम लोग बहुत ही जल्द एनसीईआरटीज़ की सीरीज लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें हम लोग जितने भी रेलिवेंट एनसीईआरटी हैं सिक्स टू ट्वेल्थ सभी को कवर करने वाले हैं, सार-, सा-, जो कि सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यूपीएससी हो या बीपीएससी हो या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बात हम करें, वहाँ पे इंपॉर्टेंट होगा। और ये जो सीरीज लॉन्च होगी ये स्टूडेंट्स जो एकेडमिक में पढ़ाई कर रहे हैं, स्कूल्स के स्टूडेंट्स हैं सिक्स क्लास से ट्वेल्थ क्लास, उनको भी मद्देनज़र देखते हुए ये लेक्चर्स तैयार करे गए हैं और ये सारे कोर्सेज जो है वो बिल्कुल फ्री हमारे चैनल पे लॉन्च करे जाएंगे बहुत ही जल्द। सो I hope आपको हमारा वीडियोस पसंद आ रहा होगा और अगर पसंद आया तो चैनल को सपोर्ट करो, जितना ज़्यादा सपोर्ट करेंगे उतने ज़्यादा कोर्सेज हम लॉन्च करेंगे। तो सब्सक्राइब कर लो जल्दी से जल्दी चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लो, क्योंकि जो भी अब कोर्सेज आएंगे हमारे चैनल पे, जो भी लेक्चर्स आएंगे उस वक्त बिल्कुल भी मिस आपसे ना हो। वीडियो को लाइक करते रहो, शेयर करते रहो, सपोर्ट बनाए रखो। See you in the next one, good bye, take care. Mihir Thakur signing off.